हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज के इस वीडियो में हिंदी के काफ़ी महत्वपूर्ण 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे और ये जो 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और इस 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से बहुत सारे प्रश्न आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में रहेंगे, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को दबा के ऑल पे कर लीजिएगा, ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है? ए ऑप्शन है महात्मा गांधी, बी ऑप्शन है भीमराव अंबेडकर, सी ऑप्शन है राम मनोहर लोहिया, डी ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू। तो यहाँ पे आपको बताना है कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं, इन्हें आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि प का उच्चारण स्थान क्या है? ए ऑप्शन है तालु, बी ऑप्शन है ओठ, सी ऑप्शन है कंठ, डी ऑप्शन है मूर्धा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प का उच्चारण स्थान क्या है, तो प का उच्चारण स्थान ओठ है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि बहादुर कहाँ के रहने वाला था? ए ऑप्शन है बिहार का, बी ऑप्शन है उत्तर प्रदेश का, सी ऑप्शन है नेपाल का, डी ऑप्शन है भूटान का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बहादुर कहाँ के रहने वाला था, तो जो बहादुर था ये नेपाल का रहने वाला था। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि जारशाही कहाँ थी? ए ऑप्शन है रूस में, बी ऑप्शन है फ्रांस में, सी ऑप्शन है नेपाल में, डी ऑप्शन है चीन में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जारशाही कहाँ थी, तो जारशाही रूस में थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है कि सूरदास शब्द में कौन सी संज्ञा है? ए ऑप्शन है व्यक्तिवाचक, बी ऑप्शन है जातिवाचक, सी ऑप्शन है भाववाचक, डी ऑप्शन है समूहवाचक। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सूरदास शब्द में कौन सी संज्ञा है, तो सूरदास क्या है? नाम है, और नाम किस में आता है? तो व्यक्तिवाचक संज्ञा में आता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। हिंदी के काफी महत्वपूर्ण 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर।
छः नंबर प्रश्न है कि रोन नदी कहाँ स्थित है? ए ऑप्शन है फ्रांस में, बी ऑप्शन है रूस में, सी ऑप्शन है जर्मनी में, डी ऑप्शन है अमेरिका में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रोन नदी कहाँ स्थित है। तो जो रोन नदी है ये फ्रांस में स्थित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि भीमराव अंबेडकर अपना प्रेरणा स्रोत किसे मानते थे? ए ऑप्शन है बुद्ध को, बी ऑप्शन है कबीर को, सी ऑप्शन है ज्योतिबा फुले को, डी ऑप्शन है सभी को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भीमराव अंबेडकर अपना प्रेरणा स्रोत किसे मानते थे? तो भगवान बुद्ध को भी मानते थे, कबीर दास को भी मानते थे और ज्योतिबा फूले को भी मानते थे, यानी इनमें से सभी को मानते थे। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि निर्लज अपराधी किसे कहा गया है? ए ऑप्शन है नाखून को, बी ऑप्शन है चोर को, सी ऑप्शन है डाकू को, डी ऑप्शन है बदमाश को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निर्लज अपराधी किसे कहा गया है। तो निर्लज अपराधी नाखून को कहा गया है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि ला शत्रुज क्या था? ए ऑप्शन है नगर, बी ऑप्शन है गांव, सी ऑप्शन है ईसाई मठ, डी ऑप्शन है महाविद्यालय। तो यहाँ पे आपको बताना है कि ला शत्रुज क्या था। तो ला शत्रुज एक ईसाई मठ था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण क्या है? ए ऑप्शन है गरीबी, बी ऑप्शन है अमीरी, सी ऑप्शन है बेरोजगारी, डी ऑप्शन है रोजगार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण क्या है। तो भारत में जाति प्रथा का मुख्य कारण बेरोजगारी है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि सत्य के साथ मेरा प्रयोग किसकी रचना है? ए ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू की, बी ऑप्शन है रविंद्रनाथ टैगोर की, सी ऑप्शन है महात्मा गांधी की, डी ऑप्शन है सरदार पटेल की। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सत्य के साथ मेरा प्रयोग किसकी रचना है। तो ये महात्मा गांधी जी की रचना है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि सच्चा भारत कहाँ बसता है? ए ऑप्शन है शहरों में, बी ऑप्शन है महानगरों में, सी ऑप्शन है गांव में, डी ऑप्शन है सरायों में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सच्चा भारत कहाँ बसता है, तो जो सच्चा भारत होता है ये गांव में बसता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि अंबेडकर के अनुसार भाईचारे का वास्तविक रूप है। ए ऑप्शन है शहद की तरह, बी ऑप्शन है दूध पानी के मिश्रण की तरह, सी ऑप्शन है शक्कर पानी के मिश्रण की तरह, सी ऑप्शन है इनमें से सभी के तरह। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अंबेडकर के अनुसार भाईचारे का वास्तविक रूप है तो दूध पानी के मिश्रण की तरह है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे। ए ऑप्शन है गौड़ देश के लोग, बी ऑप्शन है कैकेय देश के लोग, सी ऑप्शन है वाहिक देश के लोग, डी ऑप्शन है गंधार के लोग। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किस देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे, तो गौड़ देश के लोग बड़े बड़े नख पसंद करते थे। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि प्राचीन मानव का प्रमुख अस्त्र शस्त्र था। ए ऑप्शन है दांत, बी ऑप्शन है नाखून, सी ऑप्शन है पैर, डी ऑप्शन है पत्थर के औजार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्राचीन मानव का प्रमुख अस्त्र शस्त्र था तो नाखून था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। हिंदी के काफ़ी महत्वपूर्ण 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न हम आपको बताएंगे, तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा। वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि लेखक शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा। ए ऑप्शन है लेख, बी ऑप्शन है लेखिका, सी ऑप्शन है लेखनी, डी ऑप्शन है लिखावट। तो यहाँ पे आपको बताना है कि लेखक शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा, तो लेखक शब्द का स्त्रीलिंग लेखिका होगा। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि दारिस क्या है। ए ऑप्शन है सोने के सिक्के, बी ऑप्शन है चांदी के सिक्के, सी ऑप्शन है पीतल के सिक्के, डी ऑप्शन है लोहे के सिक्के। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दारिस क्या है, तो जो दारिस है ये सोने के सिक्के हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि मंगम्मा का अपनी बहू से किसको लेकर विवाद था। ए ऑप्शन है रंगप्पा को लेकर, बी ऑप्शन है पोते को लेकर, सी ऑप्शन है पति को लेकर, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मंगम्मा का अपनी बहू से किसको लेकर विवाद था, तो पोते को लेकर विवाद था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर।
उन्नीस नंबर प्रश्न है कि कौन लालची और लंपट किस्म का आदमी था? ए ऑप्शन है मंगम्मा, बी ऑप्शन है पपाती, सी ऑप्शन है रंगपा, डी ऑप्शन है सभी गलत है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन लालची और लंपट किस्म का आदमी था। तो जो रंगपा था ये लालची और लंपट किस्म का आदमी था। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि मैक्स मूलर के अनुसार सर्वाधिक संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण कौन सा देश है? ए ऑप्शन है भारत, बी ऑप्शन है जर्मनी, सी ऑप्शन है यूनान, डी ऑप्शन है अफ्रीका। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मैक्स मूलर के अनुसार सर्वाधिक संपदा और प्राकृतिक सौंदर्य से परिपूर्ण कौन सा देश है? तो अपना देश भारत है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि पिताजी किससे नाराज थे? ए ऑप्शन है संतू से, बी ऑप्शन है भग्गू से, सी ऑप्शन है दीदी से, डी ऑप्शन है नरेंद्र से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पिताजी किससे नाराज थे। तो पिताजी दीदी से नाराज थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि हिरोशिमा कहाँ स्थित है? ए ऑप्शन है चीन में, बी ऑप्शन है जर्मनी में, सी ऑप्शन है नेपाल में, डी ऑप्शन है जापान में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि हिरोशिमा कहाँ स्थित है। तो जो हिरोशिमा है ये जापान में स्थित है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि गिरधर लाल सेन साहब की फैक्ट्री में क्या था? ए ऑप्शन है किरानी, बी ऑप्शन है ड्राइवर, सी ऑप्शन है मैनेजर, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि गिरधर लाल सेन साहब की फैक्ट्री में क्या था। तो किरानी था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर प्रश्न है कि विशाल भारत में किस चीज़ का खान है? ए ऑप्शन है सोने का, बी ऑप्शन है चांदी का, सी ऑप्शन है कोयले का, डी ऑप्शन है चावल का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि विशाल भारत में किस चीज़ का खान है। तो कोयले का खान है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पच्चीस नंबर। पच्चीस नंबर प्रश्न है कि मदन किसका बेटा है? ए ऑप्शन है सेन साहब का, बी ऑप्शन है गिरधर लाल का, सी ऑप्शन है खोखा का, डी ऑप्शन है पत्रकार का। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मदन किसका बेटा है। तो जो मदन है ये गिरधर लाल का बेटा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि खोखा किन मामलों में अपवाद था? ए ऑप्शन है नियम मानने में, बी ऑप्शन है घर के नियमों की धज्जियां उड़ाने में, सी ऑप्शन है सबको प्यार करने में, डी ऑप्शन है सभी गलत है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि खोखा किन मामलों में अपवाद था।
तो खोखा घर के नियमों की धज्जियां उड़ाने में अपवाद था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि सेन साहब अपने बेटे खोखा को क्या बनाना चाहते थे? ए ऑप्शन है डॉक्टर, बी ऑप्शन है इंजीनियर, सी ऑप्शन है खिलाड़ी, डी ऑप्शन है पत्रकार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सेन साहब अपने बेटे खोखा को क्या बनाना चाहते थे, तो इंजीनियर बनाना चाहते थे। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि लेखक अपने पिता से क्या मांगना चाहता है? ए ऑप्शन है खिलौने, बी ऑप्शन है किताब, सी ऑप्शन है पैसे, डी ऑप्शन है मछली। तो यहाँ पे आपको बताना है कि लेखक अपने पिता से क्या मांगना चाहता है, तो मछली मांगना चाहता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि काशी किसकी पाठशाला है? ए ऑप्शन है संस्कृति की, बी ऑप्शन है नृत्य की, सी ऑप्शन है नर्तन की, डी ऑप्शन है वादन की। तो यहाँ पे आपको बताना है कि काशी किसकी पाठशाला है, तो जो काशी है ये संस्कृति की पाठशाला है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि सिख धर्म के संस्थापक कौन है? ए ऑप्शन है गुरु गोविंद सिंह, बी ऑप्शन है गुरु नानक देव, सी ऑप्शन है गुरु अंगद, डी ऑप्शन है महावीर स्वामी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सिख धर्म के संस्थापक कौन है, तो सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इकतीस नंबर। इकतीस नंबर प्रश्न है कि उगते सूरज के देश किस देश को कहा जाता है? ए ऑप्शन है भारत को, बी ऑप्शन है श्रीलंका को, सी ऑप्शन है नेपाल को, डी ऑप्शन है जापान को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि उगते सूरज के देश किस देश को कहा जाता है, तो जापान को कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बत्तीस नंबर। बत्तीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से हरफ का पर्यायवाची शब्द है, इसमें से आपको बताना है कि हरफ का पर्यायवाची शब्द क्या होता है। ए ऑप्शन है अक्षर, बी ऑप्शन है वाक्य, सी ऑप्शन है कहानी, डी ऑप्शन है शब्द। तो यहाँ पे आपको हरफ का पर्यायवाची बताना है, यानी हरफ का दूसरा नाम बताना है, तो अक्षर होता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि बिरजू महाराज के पिताजी की मृत्यु किस कारण से हुई? ए ऑप्शन है लू से, बी ऑप्शन है तपेदिक से, सी ऑप्शन है कैंसर से, डी ऑप्शन है डायरिया से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बिरजू महाराज के पिताजी की मृत्यु किस कारण से हुई, तो लूह से हुई, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौंतीस नंबर। चौंतीस नंबर प्रश्न है कि निर्मला कौन थी? ए ऑप्शन है लेखक का रिश्तेदार, बी ऑप्शन है लेखक की पत्नी, सी ऑप्शन है लेखक की बेटी, डी ऑप्शन है पड़ोसन। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निर्मला कौन थी, तो निर्मला लेखक की पत्नी थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पैंतीस नंबर। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि बाबूजी के साथ बिरजू महाराज की अंतिम प्रोग्राम कहाँ हुई थी? ए ऑप्शन है जौनपुर में, बी ऑप्शन है कानपुर में, सी ऑप्शन है मैनपुरी में, डी ऑप्शन है देहरादून में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बाबूजी के साथ बिरजू महाराज की अंतिम प्रोग्राम कहाँ हुई थी, तो मैनपुरी में हुई थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छत्तीस नंबर। छत्तीस नंबर प्रश्न है कि घृणा शब्द का विलोम क्या होगा? यहाँ पे आपको बताना है कि घृणा शब्द का विलोम क्या होगा। ए ऑप्शन है क्रोध, बी ऑप्शन है दुश्मन, सी ऑप्शन है प्रेम, डी ऑप्शन है कोमल। तो यहाँ पे आपको बताना है कि घृणा शब्द का विलोम क्या होगा, तो प्रेम होगा। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सैंतीस नंबर। सैंतीस नंबर प्रश्न है कि अभिनेता शब्द का स्त्रीलिंग होगा। यहाँ पे आपको अभिनेता शब्द का स्त्रीलिंग बताना है। ए ऑप्शन है अभिनय, बी ऑप्शन है अभिनीति, सी ऑप्शन है अभिनेत्री, डी ऑप्शन है अभिनव। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अभिनेता शब्द का स्त्रीलिंग होगा, तो अभिनेता शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा, तो अभिनेत्री होगा, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि बहादुर का स्वभाव कैसा था? ए ऑप्शन है चोर था, बी ऑप्शन है कर्मठ और ईमानदार था, सी ऑप्शन है कामचोर था, डी ऑप्शन है आलसी था। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बहादुर का स्वभाव कैसा था, तो कर्मठ और ईमानदार था। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनतालीस नंबर। प्रश्न है कि दूध का जला मट्ठा फूक फूक कर पीना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? ए ऑप्शन है डरा रहना, बी ऑप्शन है खूब सोच समझ कर काम करना, डी ऑप्शन है असावधान रहना, डी ऑप्शन है ज़्यादा परेशान होना। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दूध का जला मट्ठा फूक फूक कर पीना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा, तो खूब सोच समझ कर काम करना होगा, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चालीस नंबर। चालीस नंबर प्रश्न है कि ढहते विश्वास कहानी के मुख्य पात्र कौन है? ए ऑप्शन है लक्ष्मी, बी ऑप्शन है सीता, सी ऑप्शन है गीता, डी ऑप्शन है मंगम्मा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि ढहते विश्वास कहानी के मुख्य पात्र कौन है, तो लक्ष्मी है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इकतालीस नंबर। इकतालीस नंबर प्रश्न है कि माँ कहानी किस कहानीकारक ने लिखा है? ए ऑप्शन है श्रीनिवास ने, बी ऑप्शन है रविंद्रनाथ ने, सी ऑप्शन है ईश्वर पेटलीकर ने, डी ऑप्शन है सुजाता ने। तो यहाँ पे आपको बताना है कि माँ कहानी किस कहानीकारक ने लिखा है, तो ईश्वर पेटलीकर ने लिखा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बयालीस नंबर। बयालीस नंबर प्रश्न है कि तीन बेटे दो वक्त की रोटी और एक माँ किस कहानी की पंक्ति है? ए ऑप्शन है माँ, बी ऑप्शन है नगर, सी ऑप्शन है ढहते विश्वास, डी ऑप्शन है धरती कब तक घूमेगी। यहाँ पे आपको बताना है कि तीन बेटे दो वक्त की रोटी एक माँ किस कहानी की पंक्ति है, तो धरती कब तक घूमेगी कहानी की पंक्ति है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तिरालीस नंबर। तिरालीस नंबर प्रश्न है कि मंगम्मा से कौन कर्ज मांग रहा था? ए ऑप्शन है रंगप्पा, बी ऑप्शन है बहू, सी ऑप्शन है बेटा, डी ऑप्शन है माजी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मंगम्मा से कौन कर्ज मांग रहा था, तो रंगप्पा कर्ज मांग रहा था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौवालीस नंबर। चौवालीस नंबर प्रश्न है कि किसे खोकर ईश्वर अपना अर्थ खो बैठेंगे? ए ऑप्शन है देवता को, बी ऑप्शन है धर्म गुरु को, सी ऑप्शन है दानव को, डी ऑप्शन है भक्त को। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसे खोकर ईश्वर अपना अर्थ खो बैठेंगे, तो भक्त को खोकर ईश्वर अपना अर्थ खो बैठेंगे। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पैंतालीस नंबर। पैंतालीस नंबर प्रश्न है कि कवि अगले जन्म कहाँ लौट आने की बात करता है? ए ऑप्शन है बिहार में, बी ऑप्शन है बंगाल में, सी ऑप्शन है उड़ीसा में, डी ऑप्शन है नेपाल में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कवि अगले जन्म कहाँ लौट आने की बात करता है, तो बंगाल में लौट आने की बात करता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न छियालीस नंबर। छियालीस नंबर प्रश्न है कि वृक्ष काटने से क्या बिगड़ता है? ए ऑप्शन है पर्यावरण, बी ऑप्शन है घर, सी ऑप्शन है गांव, डी ऑप्शन है शहर। तो यहाँ पे आपको बताना है कि वृक्ष काटने से क्या बिगड़ता है, तो वृक्ष काटने से पर्यावरण बिगड़ता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सैंतालीस नंबर। सैंतालीस नंबर प्रश्न है कि कवि जंगल को क्या होने से बचाना चाहता है? ए ऑप्शन है मैदान, बी ऑप्शन है मरुस्थल, सी ऑप्शन है नदी, डी ऑप्शन है दलदल। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कवि जंगल को क्या होने से बचाना चाहता है, तो मरुस्थल हो जाने से बचाना चाहता है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न अड़तालीस नंबर।
अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि दूर से कौन ललकारता है? ए ऑप्शन है दुश्मन, बी ऑप्शन है डाकू, सी ऑप्शन है चौकीदार, डी ऑप्शन है वृक्ष। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दूर से कौन ललकारता है, तो दूर से वृक्ष ललकारता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न उनचास नंबर। उनचास नंबर प्रश्न है कि कौन प्राचीनतम भाषा है? ए ऑप्शन है हिंदी, बी ऑप्शन है मराठी, सी ऑप्शन है संस्कृत, डी ऑप्शन है उर्दू। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कौन प्राचीनतम भाषा है, तो जो संस्कृत है ये प्राचीनतम भाषा है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अंतिम प्रश्न पचास नंबर। पचास नंबर प्रश्न है कि प्लेटो और कांट थे। ए ऑप्शन है वीर, बी ऑप्शन है दार्शनिक, सी ऑप्शन है नाविक, डी ऑप्शन है सैनिक। तो यहाँ पे आपको बताना है कि प्लेटो और कांट थे, तो प्लेटो और कांट महान दार्शनिक थे। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। हिंदी के काफ़ी महत्वपूर्ण 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न बता चुके हैं और इस 50 ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से फाइनल बोर्ड परीक्षा में बहुत सारे प्रश्न आने वाले हैं। तो इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। और ये रहा आपके लिए होमवर्क प्रश्न, इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि नकधर मनुष्य आज किस पर भरोसा कर रहा है। ए ऑप्शन है बंदूक पर, बी ऑप्शन है लाठी पर, सी ऑप्शन है एटम बम पर, डी ऑप्शन है लोहे के बने हथियार पर। तो जो भी ऑप्शन आपको सही लगे वो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.